हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GST के एक और नए वीडियो में। Registration under GST में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं persons not liable for registration section 23। इसके पहले मैंने आपसे रजिस्ट्रेशन के बेसिक्स जो थे वो सारे डिस्कस कर लिए थे, साथ में persons liable for registration section 22 ये भी मैंने आपसे लास्ट वीडियो में डिस्कस कर लिया था। अगर आपने पिछले वाले वीडियोस नहीं देखे तो उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप जाकर के वीडियोस वहां पर देख सकते हैं, सारे वीडियोस आपको सीक्वेंस में वहां पर मिल जाएंगे। अब देखिए सेक्शन 22 जो था जिसमें हमने डिस्कस किया था कि कौन-कौन पर्सन्स लायबल होंगे फॉर रजिस्ट्रेशन, ये मैंने आपसे डिस्कस कर लिया है। अभी यहाँ पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सेक्शन 23, जिसमें हम ये देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे पर्सन्स होते हैं, कैटेगरी ऑफ पर्सन्स होते हैं जो कि लायबल नहीं होते हैं रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए, मतलब जिनको रजिस्ट्रेशन करवाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। Persons not liable for registration जो होता है वो हमारा सेक्शन 23 के अंदर आता है, ये मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पर हमारे अलग-अलग सबसेक्शन आते हैं। सबसेक्शन 1 में हमको ये बताया जा रहा है कि अगर कोई पर्सन जो है वो एंगेज्ड है exclusively in the business of supplying goods और services which are not liable to tax और are wholly exempt from tax. आपको पता है कि GST के अंडर में कुछ ऐसे गुड्स होते हैं जो कि अभी GST के रिजीम में आते ही नहीं है। दूसरी चीज, कुछ ऐसे गुड्स होते हैं जो GST के अंडर आते तो हैं लेकिन वो एग्जेम्प्ट होते हैं GST से, मतलब उन पे कोई भी GST चार्ज नहीं होता है। तो अगर कोई एक ऐसा पर्सन है जो कि एक्सक्लूसिवली, एक्सक्लूसिवली का मतलब सिर्फ और सिर्फ ऐसे गुड्स जो कि या तो लायबल ही नहीं है GST के लिए या तो फिर GST से पूरी तरीके से एग्जेम्प्ट है, अगर इसके बिजनेस में वो एंगेज्ड है, ठीक है, मतलब यही गुड्स वो सप्लाई करता है और कोई अदर गुड्स सप्लाई यहाँ पर नहीं करता है, तो उस केस में वो लायबल नहीं होगा रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमसे ये बोला जा रहा है Kapoor oils Delhi is exclusively engaged in supplying petrol. अब आपको पता है कि पेट्रोल पे GST नहीं चार्ज होता है। Supply of petrol is not leviable to GST, thus Kapoor Oils is not liable for registration as it is engaged exclusively in supplying goods which are not leviable to GST. यहाँ पर एक चीज का ध्यान ये रखिएगा कि यहाँ पर अगर कपूर ऑयल्स जो कि एक्सक्लूसिवली, एक्सक्लूसिवली का मतलब सिर्फ और सिर्फ पेट्रोल वो सप्लाई कर रहे थे, अगर इसके साथ में कोई वो टैक्सेबल गुड भी सप्लाई करने लगते हैं जिन पर GST चार्ज होता है, तो उस केस में ये लायबल हो जाते हैं अगर इनकी लिमिट, अगर इनकी Aggregate Turnover की लिमिट 20 लाख या फिर 10 लाख को एक्सीड कर जाती, लेकिन क्योंकि ये एक्सक्लूसिवली एंगेज्ड हैं तो इसलिए ये यहाँ पर लायबल नहीं होंगे। इसके बाद आता हमारा नेक्स्ट सबसेक्शन यानी कि सबसेक्शन 2। ये बोल रहा है an agriculturalist to the extent of supply of produce out of the cultivation of land. Agriculturalist का मतलब कि ऐसा एक पर्सन जो कि कल्टीवेशन ऑफ लैंड करके उसको सप्लाई करता है, जो भी प्रोड्यूस वहां से निकलती कल्टीवेशन से उसको वो वहां पर सप्लाई करता है और उससे वो अपनी अर्निंग करता है। तो जो भी एग्रीकल्चरलिस्ट होगा वो not liable for registration होगा, मतलब उसको रजिस्ट्रेशन करवाने की रिक्वायरमेंट नहीं है।
यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एग्रीकल्चरलिस्ट की थोड़ी सी डेफिनेशन इन्होंने बताई है। इन्होंने बोला कि इंडिविजुअल या फिर एचयूएफ, ठीक है, अगर अंडरटेक करता है cultivation of land by his own labour, मतलब कि जैसे अगर मान लो कि मैं एग्रीकल्चरलिस्ट हूं, मैं कल्टीवेशन ऑफ लैंड करके उसे प्रोड्यूस निकाल के सप्लाई करता हूं, तो अगर मैं खुद कर रहा हूं तो भी मैं एग्रीकल्चरलिस्ट हूं। अगर मैं अपने किसी फैमिली मेंबर के थ्रू करवा रहा हूं तो भी मैं एग्रीकल्चरलिस्ट हूं। मतलब मेरा अगर मान लीजिए कोई भाई जा करके कल्टीवेशन ऑफ लैंड करके लाया और उसी को मैंने यहाँ पर सप्लाई कर दिया, तो ये भी क्या होगा, ये भी उसमें एग्रीकल्चरलिस्ट की डेफिनेशन में ही आ जाएगा। तीसरा यहाँ पर हो सकता है बाय द सर्वेंट, मतलब ना मैंने खुद जा करके ना मैंने अपने किसी फैमिली मेंबर को भेज करके, मैंने सर्वेंट्स हायर कर लिए जिनको मैं वेजेस पे करूंगा इन कैश और इन काइंड। कैश का मतलब तो पैसे में दे दिया, कैश में दे दिया, और काइंड का मतलब कि हो सकता है मैंने प्रोड्यूस जो निकली उसी प्रोड्यूस का कुछ पोर्शन दस परसेंट बीस परसेंट उन सर्वेंट्स को दे दिया। तो या तो मैंने खुद किया, या तो मैंने किसी फैमिली मेंबर से कराया, या तो मैंने किसी सर्वेंट को हायर करके उससे करवाया। इन तीनों केसेस में मैं ही एग्रीकल्चरलिस्ट यहाँ पर होऊंगा। इसके बाद यहाँ पर ये बोल रहे हैं further if an agriculturalist is also engaged in making any supply other than the supply of produce out of the cultivation of land, he shall be liable to registration based on applicable threshold limit. समझिए यहाँ पर क्या है, जैसे मान लीजिए कि ये मैं हूं, ठीक है, मैं यहाँ पर कल्टीवेशन ऑफ लैंड से भी कुछ पोर्शन जो है वो सप्लाई करता हूँ, साथ ही में हो सकता है कि मैं कोई और बिजनेस भी करता हूँ, यहाँ पर मार्केट से खरीद करके उसमें थोड़े से चेंजेस करके उसमें वैल्यू ऐड करके उसको भी सेल करता हूँ, मतलब other than cultivation of land, मतलब कल्टीवेशन ऑफ लैंड का भी सप्लाई कर रहा हूँ, जो प्रोड्यूस मेरी निकल रही खेती से उसको भी सप्लाई कर रहा हूँ, साथ में इसके कुछ और ऐसे गुड्स भी सप्लाई कर रहा हूँ जो कि मेरी कल्टीवेशन ऑफ लैंड से नहीं आते। तो अगर मैं एक्सक्लूसिवली इसमें एंगेज हूँ तब तो मैं नॉट लायबल होऊंगा रजिस्ट्रेशन के लिए, मतलब मुझे रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर मैं ऐसे गुड्स भी सप्लाई कर रहा हूं जो कि कल्टीवेशन ऑफ लैंड से नहीं आ रहे हैं, तो उस केस में मैं लायबल हो जाऊंगा रजिस्ट्रेशन के लिए, अगर मेरी थ्रेशोल्ड लिमिट जो है वो एक्सीड करती है एक सर्टेन लिमिट को, यानी कि बीस लाख या फिर दस लाख को अगर मेरी लिमिट जो है वो एक्सीड करती है तो उस केस में मैं लायबल हो जाऊंगा रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखें यहाँ पे, तो यहाँ पे बोल रहे हैं Vinod is an agriculturalist engaged in the cultivation of wheat on his field in the state of Punjab. He was exclusively engaged in the supply of wheat cultivated on his field in the previous year. Thus, he was not liable for registration as he was exclusively engaged in the supply of produce out of his out of the cultivation of land. तो अभी मैंने जो आपको बताया वही बात यहाँ पर बोली गई है कि अगर आप कल्टीवेशन ऑफ लैंड से जो भी आपका प्रोड्यूस निकला है, अगर आप उसी के ही बिजनेस में एक्सक्लूसिवली एंगेज्ड हो तो आप पर्सन नॉट लायबल वाले केस में आओगे और आपको रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए रिक्वायरमेंट आपकी नहीं है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, But in the current year, ठीक है, प्रीवियस ईयर में तो उस वो नॉट लायबल था क्योंकि वो क्या करता था, एक्सक्लूसिवली जो कल्टीवेशन से निकलती थी वीट उसी को ही वो सप्लाई करता था। लेकिन करंट ईयर में क्या किया उसने, he decides to start trading in rice apart from supplying his wheat produce. तो उसने क्या किया कि कल्टीवेशन ऑफ लैंड का तो कर ही रहा था वो, जो कि क्या था, वीट था, उसने साथ में एड ऑन कर दिया यहाँ पर राइस की, जो कि वो किसी और से परचेज करके मार्केट में सप्लाई करेगा। ठीक है, ट्रेडिंग का मतलब कि किसी और से परचेज करेगा और इसको वो मार्केट में सप्लाई करेगा। His turnover in the current year is 32 lakh from the supply of wheat and 9 lakh from the trading of rice. तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अब मैंने आपको बताया कि अगर ये कल्टीवेशन ऑफ लैंड के अलावा अगर कोई और भी प्रोडक्ट अगर वो सप्लाई कर रहा है तो इस केस में क्या होगा कि वो पर्सन लायबल हो जाएगा रजिस्ट्रेशन के लिए। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर Aggregate Turnover की लिमिट हम चेक करेंगे कि उसकी जो लिमिट है वो 20 लाख या फिर 10 लाख को एक्सीड कर रही है या फिर नहीं कर रही है। अब Aggregate Turnover की जो थ्रेशोल्ड लिमिट होती है वो उसके बारे में मैंने आपको पर्सन लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन वाले केस में बता दिया था। ठीक है, तो अगर आपने नहीं देखा है वीडियो वाला देख लो, उसमें मैंने डिटेल में इसको कवर किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर आपको यही बताया गया, since he is engaged in trading of rice also he is not covered under section 23 above the threshold limit for registration applicable for the person exclusively engaged in the supply of goods in the state of Punjab is 40 lakh. मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि अगर लिमिट नॉर्मली 20 लाख की होती है, लेकिन अगर स्टेट की रिक्वेस्ट आती है तो इसको जो गवर्नमेंट है वो बढ़ा करके 40 लाख भी कर सकती है अगर कोई सप्लायर जो है वो एक्सक्लूसिवली एंगेज्ड है in the supply of goods. तो यहाँ पर ये गुड्स की सप्लाई कर रहे हो, 40 लाख की लिमिट पंजाब के लिए यहाँ पर सेट है। The aggregate turnover of Vinod in the current year is 41 lakh, यानी कि 32 लाख उसका वीट से और 9 लाख उसका राइस से। तो इस केस में क्या होगा, he will be liable for registration. इसके बाद आता हमारा लास्ट सबसेक्शन यानी कि सबसेक्शन 3। ये बोल रहा है specified category of persons notified by the government. तो कुछ ऐसे स्पेसिफाइड कैटेगरी ऑफ पर्संस हैं जो कि गवर्नमेंट ने नोटिफाई किए हुए हैं, जो कि नॉट लायबल होंगे फॉर रजिस्ट्रेशन। सबसे पहली कैटेगरी अगर आप इसमें देखेंगे तो बोल रहा है persons making only reverse charge supply. Reverse charge supply का मतलब समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए नॉर्मली क्या होता है कि अगर ए गुड्स सप्लाई करता है बी को, तो यहाँ पर ए GST कलेक्ट करेगा बी से और गवर्नमेंट को यहाँ पर पेमेंट कर देगा, अपना आईटीसी का बेनिफिट लेकर के गवर्नमेंट को पेमेंट उसने कर दिया। रिवर्स चार्ज में क्या होता है कि ए जो है यानी कि सप्लायर, वो GST का पेमेंट गवर्नमेंट को नहीं करता, यहाँ पर रेसिपिएंट जो है वो गवर्नमेंट को पेमेंट करेगा GST का। क्या वो रिवर्स हो गया, नॉर्मली सप्लायर करता था लेकिन यहाँ पर रिवर्स चार्ज में रेसिपिएंट ने किया। तो अगर एक ऐसा पर्सन है जो कि ऐसी सप्लाईज करता है जो रिवर्स चार्ज के अंडर में आती है, मतलब गवर्नमेंट ने कुछ ऐसी कैटेगरीज यहाँ पर सेट करके रखी है जहां पर GST का पेमेंट होगा on the basis of reverse charge, तो अगर वो ऐसी सप्लाईज करता है जिन पर सिर्फ और सिर्फ जो GST का पेमेंट है वो रिवर्स चार्ज के अकॉर्डिंग अगर होगा तो वो यहाँ पर नॉट लायबल होगा फॉर रजिस्ट्रेशन।
इसके बाद आती है हमारी बी कैटेगरी। बी में बोल रहे हैं person making inter state supplies of taxable services up to rupees twenty lakh, ten lakh in case of special category states, जिसमें कि मिजोरम, त्रिपुरा, मणिपुर एंड नागालैंड आते हैं। मतलब नॉर्मली कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग 11 स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स हैं, लेकिन रजिस्ट्रेशन में हमने सिर्फ और सिर्फ चार स्टेट्स को स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स का स्टेटस दिया हुआ है, जिसमें कि मिजोरम आती है, त्रिपुरा, मणिपुर एंड नागालैंड। आप समझिए यहाँ पर क्या बोल रहे हैं। एक होता है सेक्शन 24। सेक्शन 24 बताता है Compulsory Registration के बारे में। तो Compulsory Registration का मतलब होता है कि अगर आप उस कैटेगरी में आ रहे हो तो आपको कंपलसरली रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। आपकी एग्रीगेट थ्रेशोल्ड लिमिट हमसे कोई मतलब नहीं है, वो चाहे जितनी भी हो, अगर आप उस कैटेगरी में आते हो तो आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा कंपलसरली। तो उसी में कैटेगरी आती है जहां पर अगर आप इंटर स्टेट टैक्सेबल सप्लाई कर रहे हो, चाहे गुड्स की हो चाहे सर्विसेज की हो, अगर आपने इंटर स्टेट सप्लाई करी है तो उस केस में आपको कंपलसरली रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। लेकिन उसी के अंडर में एक एक्सेप्शन भी होता है, जहां पर आप अगर इंटर स्टेट सप्लाई कर रहे हो टैक्सेबल सर्विसेज की अप टू रुपीज ट्वेंटी लाख, तो फिर आपको Compulsory Registration करवाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो उस सेक्शन 24 में तो ये एक एक्सेप्शन हो जाती है, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं Persons Not Liable की। तो अगर आप इंटर स्टेट सप्लाई कर रहे हो, मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में अगर आप सप्लाई कर रहे हो of taxable services up to rupees twenty lakh, normal category states में ट्वेंटी लाख और ten lakh rupees in case of special category states, तो उसमें आपको रजिस्ट्रेशन करवाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसको अगर एक्सीड करता है तो फिर आप लायबल वहां पे हो जाओगे। इसके बाद आती है हमारी सी कैटेगरी, जिसमें बोल रहे हैं persons making inter state taxable supplies of notified handicraft goods और notified products when made by craftsmen predominantly by hand, even though some machinery may also be used in the process, up to rupees 20 lakh and 10 lakh in case of special category states. तो जैसे अभी हम लोगों ने पीछे यहाँ पर बात करी थी, जिसमें कि अगर आप इंटर स्टेट सप्लाई कर रहे हो of taxable services up to 20 lakh rupees, तो उसमें आप लायबल नहीं होगे रजिस्ट्रेशन के लिए। इसी तरीके से अगर आपने इंटर स्टेट टैक्सेबल सप्लाईज करी है ऑफ नोटिफाइड हैंडीक्राफ्ट गुड्स, और ये लिमिट आपकी 20 लाख तक ही है, मतलब 20 लाख तक ही आपने सप्लाई यहाँ पर किया है, ठीक है, तो आपको रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए रिक्वायरमेंट नहीं है, मतलब आप लायबल नहीं होगे रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए। और यही लिमिट जो है वो 10 लाख रुपए हो जाती है in case of special category states. एक पॉइंट का यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर कंडीशंस टू बी फुलफिल, मतलब कौन कौन सी कंडीशन यहाँ पर फुलफिल होनी चाहिए, उसके बाद ही यहाँ पर वो नॉट लायबल होगा। तो उस पर्सन के पास में यहाँ पर पैन कार्ड होना चाहिए। दूसरी चीज, वो ई वे बिल भी जनरेट करेगा, मतलब जब भी वो इंटर स्टेट सप्लाई करेगा तो उस केस में वो ई वे बिल भी जनरेट करके देगा, और साथ में उसके पास में पैन कार्ड भी यहाँ पर होना चाहिए।
इसके बाद आता लास्ट कैटेगरी यानी कि कैजुअल टैक्सेबल पर्सन। अब देखिए कैजुअल टैक्सेबल पर्सन यानी कि CTP, ये भी Compulsory Registration के अंदर में आता है। मतलब अगर आप एक कैजुअल टैक्सेबल पर्सन हो तो उस केस में हम आपकी Aggregate Turnover की थ्रेशोल्ड लिमिट नहीं चेक करेंगे, आपको Compulsory Registration करवाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप एक कैजुअल टैक्सेबल पर्सन हो जो कि इंटर स्टेट टैक्सेबल सप्लाईज कर रहा है ऑफ नोटिफाइड हैंडीक्राफ्ट गुड्स और 20 लाख रुपए तक ही कर रहा है, अगर नॉर्मल कैटेगरी स्टेट में तो 20 लाख रुपए, स्पेशल कैटेगरी स्टेट में है तो 10 लाख रुपए। तो अगर आपकी जो सप्लाई है टैक्सेबल सप्लाई इंटर स्टेट की वो अगर 20 लाख या 10 लाख रुपए से कम है तो फिर आप नॉट लायबल हो गए रजिस्ट्रेशन के लिए। तब हमको आपको ये नहीं कहेंगे कि आपको Compulsory Registration करवाना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन वही चीज़ है, यहाँ पर भी ये ध्यान रखिएगा कि पैन कार्ड होना चाहिए उसके पास में और ई वे बिल भी वो जनरेट करेगा जब भी वो इंटर स्टेट टैक्सेबल सप्लाई कर रहा है। तो यहाँ पर हम लोगों ने ये डिस्कस कर लिया कि कौन कौन से category of persons not liable होंगे फॉर रजिस्ट्रेशन। कहीं पर किसी भी तरीके का आपको डाउट हो आप COMMENT करके मुझसे पूछ सकते हो। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो उसको LIKE करना मत भूलिएगा, साथ में चैनल को SCRIBE जरूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.